ये हमारे क्या हो गया, नेशनल फ्लैग हो गया। <coughs> ओके, जो हमारे राष्ट्रीय झंडा है इस तरह से होते हैं। ओके, एकदम टॉप में क्या रहेंगे, सैफरन, बीच पे वाइट रहेंगे और ओके लास्ट में क्या रहेंगे, ग्रीन रहेंगे। ओके, एंड इसे हम क्या कहते हैं, चक्र कहते हैं। ओके, एंड ये भी होते हैं हमारी इंडिया के फ्लैग में। 15 अगस्त में देखिए ना, इस तरह का ही फ्लैग ओके हम लोग कैरी करके ओके चलते हैं। ओके, एंड इस तरह का ही फ्लैग को हम लोग क्या भी करते हैं, होस्ट भी करते हैं। तो ये हमारे ओके प्यारा देश का ओके प्यारा झंडा है, जिसको हम क्या बोलते हैं, नेशनल फ्लैग बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे हम लोग, नेशनल, नेशनल फ्लैग। ओके, तो यहाँ पर अब देखेंगे कि what are the colour of our flag. तो हमारे ओके जो तिरंगा है, हमारे जो झंडा है, ओके जो हमारे फ्लैग है, तो उसका कलर क्या-क्या होते। ओके, एक तो क्या होते, सैफरन होते, S A F F R O N, saffron. Okay, दूसरा होते ओके सेकंड में आते क्या आते, वाइट आते। थर्ड में ओके क्या आएंगे, ग्रीन आएंगे। यानी कि ओके इसका आंसर क्या रहेंगे, all of this. Okay, saffron भी रहेगा, वाइट भी रहेगा एंड ग्रीन भी रहेगा, एंड बीच में क्या भी रहेगा, ओके चक्र भी रहेगा। ओके, तो ये जो चक्र है यहाँ पर, यहाँ पर जो दिख रहा है ओके यहाँ पर भी दिख रहे हैं आप लोग ये चक्र, इसमें okay spokes, spokes means okay cycle चलाते ना हम लोग, ओके साइकिल में भी होते, होते ना टायर में वो स्पोक्स, उसी तरह से ओके इस तरह का जो होते ओके उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम स्पोक्स कहते हैं। तो ये कितना है ओके इस तरह से बना हुआ है चक्र, ये बीच का जो स्पोक्स है वो how many spokes are there in a flag. Okay, तो यहाँ पर फ्लैग में जो हमारे ओके चक्र दिख रहा है, चक्र के अंदर इस तरह का ओके स्पोक्स दिख रहा है, तो ये कितना होते हैं, तो आज हम इसे भी जानेंगे, ठीक है। तो ये कितना होते हैं, 20, 24 या 25, आप लोग गेस कीजिए कितना होगा। ओके, इसका होते कितना होते, 24। There are 24 spokes in our Indian flag, यानी कि ओके हमारे भारत के जो राष्ट्रीय झंडा है उसमें जो बीच में चक्र है ओके उसमें एक स्पोक्स कितना रहेगा, 24 रहेगा। क्लियर है? तो ये हमारे कलर्स ऑफ द फ्लैग हो गया, कलर्स ऑफ our flag, यानी कि हमारे भारत के ओके फ्लैग में जो कलर है, जो रंग है, वो कैसा कैसा रंग रहेगा, सैफरन रहेगा, वाइट रहेगा, ग्रीन रहेगा, एंड बीच में क्या भी रहेंगे, चक्र भी रहेंगे। एंड चक्र में ओके जो ये स्पोक्स रहेगा ओके वो कितना रहेगा, 24 रहेगा। <coughs> अब थोड़ा ओके हम लोग फ्लैग के बारे में भी ओके थोड़ा हम लोग इंफॉर्मेशन ले ही लेंगे, है कि नहीं। तो ये जो हमारे फ्लैग है ओके ये जो फ्लैग है ये किसने डिजाइन किया था, किसने बनाया था?
ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नहीं है? हम लोग जानते हो कि ये हमारे फ्लैग है, लेकिन ओके इसे किसने बनाया था? तो बच्चों ओके इसे डिजाइन करने वाला, जिसको हम बोलते हैं डिजाइनर, ओके जिसने हमारे भारत का फ्लैग को क्या किया है, डिजाइन किया है, तो उसका नाम है Pingali Venkayya, P I N G A L I, Pingali Venkayya. Pingali Venkayya ने ओके हमारे Indian Flag को क्या किया था, डिजाइन किया था। यानी कि ओके इस तरह का ओके जो फ्लैग है पिंगाली वेंकैया ने क्या किया था, बनाया था। ठीक है, अब इसका रेशियो ओके कितना रहेगा, हमारी इंडिया का फ्लैग का रेशियो कितना रहेगा, थ्री इज टू टू रहेंगे। ओके, ये जो रहेगा ओके ये थ्री रहेंगे और ये कितना रहेगा ओके ये टू रहेगा, इसीलिए ओके ये कितना हो जाएंगे, थ्री इज टू टू रहेंगे। ठीक है, और ये जो हमारे फ्लैग है ओके इस तरह का फ्लैग है, इसे हम लोगों ने कब ग्रहण किया, adopt, A D O P T, adopt, adopt means okay ग्रहण करना। हम लोगों ने ओके कब एक्सेप्ट किया था, तो हम लोगों ने ओके इस फ्लैग को एडॉप्ट किया था, यानी कि ग्रहण किया था 22 जुलाई 1947 में। ओके, 22 जुलाई 1947 में ओके हम लोगों ने हम ओके हमारे देश का फ्लैग इस तरह होगा, ओके ये हमारे फ्लैग होगा। ओके, तो उस तरह से ओके हम लोगों ने क्या किया था, एडॉप्ट किया था। नेक्स्ट, अब ओके <coughs> फ्लैग तो हो गया, अब सबसे इम्पोर्टेंट बात ओके जो हम लोग गाते हैं सुबह स्कूल के टाइम में भी ओके स्कूल में गाते हैं हमारे राष्ट्रगान, जिसको हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, नेशनल एंथम कहते हैं। तो हमारे भारत का नेशनल एंथम ओके कौन सा है, जनगण मन, जनगण मन अधिनायक, ओके इस तरह से जो हम लोग गाते, तो वो जो गान है ओके उससे हम क्या कहते, नेशनल एंथम कहते। ओके, एंड ये जो नेशनल एंथम है तो किसने लिखा था, रविंद्रनाथ टैगोर। ओके, यहाँ पर जो देख रहे हैं ओके दादाजी, तो रविंद्रनाथ टैगोर है। तो रविंद्रनाथ टैगोर ने हमारे नेशनल एंथम को क्या किया था, लिखा था।